आज हमारे राम आ गए हैं सदियों की प्रतिछा के बाद हमारे राम आ गए है सदियों का अभूत्पुर्व धैरिया अंगिनत बलिदान प्याग और तपश्या के बाद हमारे प्रभुराम आ गए है इस सुबगड़ी की आप सभी को समस्त देशवाशियों को बहुत बहुत बढ़ाई मैं अभी गर्भ गुरुह में इश्वरिय चेतना का साक्षी बनकर आपके सामने उपस्तित हुआ हूँ कितना कुछ कहने को है लेकिन कंठ अवरुद्ध है मेरा शरीर अभी बीस पंदित है चित अभी भी उस पल में लीन है हमारे राम लला अब टेंट में नहीं रहेंगे हमारे राम लला अब इस दिव्य मंदिर में रहेंगे मेरा पक्का विश्वास है अपार स्रद्दा है कि जो गटित हुआ है इसकी अनुभूती देश के विश्व के कोने कोने में राम भक्तों को हो रही होगी ये च्छान अलोकिक है ये पल पवित्रतम है ये माहोर ये बातावरन ये उर्जा ये धड़ी प्रभूस्री राम का हम सब पर अशिरवाद है बाईश जनवरी दो हजार चोबिस का ये सूरच एक अध्भूत आभा लेकर आया है 22 जनवरी दो हजार चोबिस ये कैलेंडर पर लिखी एक तारीख नहीं ये एक नए काल चक्र का उद्गम है राम मंदिर के भूमी पुजन के बाद से प्रती दीन पूरे देश में उमंग और उच्छा बढ़ता ही जा रहा है निर्मान कार्य देख देश वाचियों में हर दिन एक नया विश्वास पैदा हो रहा था आज हमें सदियों के उस धैर्य की धरोहर मिली है आज हमें स्री राम का मंदिर मिला है गुलामी की मानसिक्ता को तोड़ कर उठ खड़ा हो राष्ट अतीत के हर दंस से होंसला लेता हुआ राष्ट ऐसे ही नव इतिहास का स्रजन करता है आज से हजार साल बाद भी लोग आज की इस तारिक की आज के इस पल की चर्चा करेंगे और यह कितनी बड़ी राम कृपा है कि हम सब इस पल को जी रहे हैं इसे साक्षाद घटीद होते देख रहे हैं आज दिन दिशाएं दिख दिगंत सब दिव्यता से परिपूर्ण है यह समय सामान्य समय नहीं है यह काल के चक्र पर सर्वकालिक शाहि से अंकिद हो रही अमीट स्मृति रेखाएं साथियों हम सब जानते हैं कि जहां राम का काम होता है वहां पवन पुत्र हनमान अवश्य विराजमान होते हैं इसलिए मैं राम भक्त हनमान और हनमान गटी को भी प्रणाम करता हूँ मैं माता जान की लक्षपन जी भरत सत्रूग्ण सब को नमन करता हूँ मैं पावन अयोध्य पुरी और पावन सर्यु को भी प्रणाम करता हूँ मैं इस पर दैविय अनुभव कर रहा हूँ कि जिनके आशिरवात से यह महान कार्य पूरा हुआ है वे दिव्य आत्माएं वे दैविय विभूतियां भी इस समय हमारे आश पास उपस्तित है मैं इन से भी दिव्य चेत्राओं को भी कृतग्यता पूर्वक नमन करता हूँ मैं आज प्रभूस्री राम से छमाय आचना भी करता हूँ हमारे पुर्शार्थ हमारे त्याग अपस्या में कुछ तो कमी रह गई होगी कि हम इतनी सदियों तक यह कार्य कर नहीं पाए है आज वो कमी पूरी हुई है मुझे विश्वास है प्रभूराम आज हमें अवश्य शमा करेंगे मेरे प्यारे देश्वास्यों त्रेता में राम आगमन पर पुझ्य संत तुल्शिदाज ने लिखा है प्रभू विलो की हर्फे पुरबासी जनित वियोग विबत्ति समनासी खर्थात प्रभू का आगमन देकर ही सब अयोध्यवासी समगर देश्वासी थर्थ से भर गए लंबे योग से लंबे वियोग से जो आपत्ति आई थी उसका अंत हो गया उस कालखन में तो वो वियोग केवल 14 वर्षों का था तब भी इतना सही था इस यूग में तो अयोध्याव और देश्वासी ने सेंकडो वर्षों का वियोग सहा है जादी आपनों को आमों वीडियो टी भल लगिला तेवे आमों चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करेब कुछ जमा भी बोलनतो नहीं